चलिए, तो ये आपने पूरा का पूरा लंग्स का एनाटॉमिकल सेटअप देख लिया, ठीक है। अब पता है, अभी मैंने आपको क्या बताया कि अगर दोनों लंग्स देख लोगे तो दोनों लंग्स मिला के 300 मिलियन Alveoli होता है। अच्छा एक बात बताओ, actual site for gases exchange respiratory zone, respiratory bronchiole से लेकर Alveoli तक, लेकिन उसमें भी सबसे ज्यादा कहाँ? तो सबसे ज्यादा Alveoli पर।
Alveoli.
क्यों? क्योंकि उसका सरफेस एरिया सबसे ज्यादा है। अगर दोनों लंग्स के सरफेस एरिया आप मिला के देख लोगे तो seven to hundred metre square है, दोनों लंग्स मिला के। जितने मान लो कि ये Alveoli है, ये Alveoli, ये Alveoli, सारे Alveoli मिला के एस्टिमेटेड किया गया है seventy two hundred metre square surface area, ठीक है जी। तो अब क्या है कि इस Alveoli का स्ट्रक्चर हमें एक बार देखना चाहिए कि Alveoli में किस टाइप के एपिथेलियम कैसे क्या है, ठीक है। तो देखो लंग्स के अंदर ब्लड कैपिलरी वगैरह भी एंटर किया हुआ है, लंग्स के अंदर इस तरीके से ब्लड कैपिलरी वगैरह भी किया हुआ है, ठीक है, Alveoli के पास, Alveoli के पास तक। अब मैं Alveoli का एक डायग्राम बना रहा हूँ, ठीक है, इधर आ जाओ। ये Alveoli है मान लो, तो Alveoli की जो लेयर होती है सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम की लेयर होती है, उसमें दो तरीके की सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम होती है। एक देखो छोटे छोटे से पतला वाला दिख रहा है, इसको बोलते हैं न्यूमोसाइट वन, साइज में छोटा है। एक देखो बड़ा वाला, इसको बोलते हैं न्यूमोसाइट टू, छोटा वाला बड़ा वाला, छोटा वाला बड़ा वाला, छोटा वाला। अब मुझे बताओ, इसको मैं बोल रहा हूँ न्यूमोसाइट टू, इसको मैं बोल रहा हूँ न्यूमोसाइट वन, तो आप देख के जल्दी से, ये टू है ये वन, अब जल्दी से बताओ किसका साइज छोटा, किसका नंबर ज्यादा, किसका साइज बड़ा, किसका नंबर कम,
न्यूमोसाइट टू का साइज बड़ा और कम होगा और न्यूमोसाइट वन का साइज छोटा और ज्यादा
और का
ठीक है।
होगा।
न्यूमोसाइट वन का, न्यूमोसाइट वन का साइज छोटा है और आ, आ, उसका नंबर ज्यादा है, न्यूमोसाइट टू का साइज बड़ा है मगर आ, आ, उसका नंबर कम है।
साइज बड़ा और कम नंबर।
Now what's the role of pneumocyte one and two? Two का कोई रोल बताओ, न्यूमोसाइट टू का क्या रोल है?
लेसिथिन सिक्रेट करवाता है।
हाँ, ये सिक्रेट कर रहा है lecithin, a type of phospholipid. क्या काम है लेसिथिन का? ये लंग्स के सरफेस को चिपकने नहीं दे रही है आपस में, वहाँ पे सरफेस टेंशन रिड्यूस करके रख रही है, और इसी वजह से लंग्स कभी भी एम्प्टी नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे लेसिथिन है, लंग्स कभी भी पचकेगा नहीं, तो लंग्स कभी भी एम्प्टी नहीं होता है। इसका मतलब लंग्स में भी हमेशा कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ एयर भरा रहता होगा। That air is called as residual volume, that air is called as residual volume. Dead space volume क्या है? जो कंडक्टिंग जोन में फंसा हुआ है। Alveoli में हमेशा कुछ ना कुछ एयर होता है, that volume is called as residual volume, ठीक है जी। चलो ये तो न्यूमोसाइट टू का काम हुआ कि लंग्स को कोलैप्सिंग से, Alveoli को कोलैप्सिंग से बचा रहा है। What's the role of pneumocyte one? Pneumocyte one he gases exchange में हेल्प करता है। तो कैसे? न्यूमोसाइट वन के बीच बीच में पोर होता है, यहाँ पे देख रहे हो ये पोर है, this pore is called as pore of Kohn. क्या बोलते हैं इसको?
Pore of Kohn.
Cone.
अच्छा एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ, यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर लिखा हुआ है, ये गलत है, metre square. Surface area is 7200 metre square, not centimetre square. हाँ, ये क्या, what is this pore of Kohn? अब मुझे बताओ, एयर जब आएगा तो एयर आएगा इसके अंदर, तो O2 इस पोर ऑफ कून के माध्यम से चला जाएगा उधर ब्लड में, यानी कि इधर ब्लड होगा, हाँ है, बताते हैं कहाँ है। और इधर ब्लड से CO2 इसी पोर ऑफ कून को होते हुए आ जाएगा कहाँ, इस Alveoli में। फिर उसके अंदर का तो पूरा पाथ आपको पता है, Alveoli है, उससे होते हुए एल्वियोलर सैक होते हुए पूरा एल्वियोलर डक्ट होते हुए उधर निकल जाएगा बाहर, रेस्पिरेटरी जोन से उधर कंडक्शन जोन से होते हुए बाहर, CO2 rich air. और जो अंदर आया था वो कैसा आया, इसका मतलब इधर ब्लड कैपिलरी है, बिल्कुल इधर ब्लड कैपिलरी है, ये देखो ये ब्लड कैपिलरी है, और ब्लड कैपिलरी में यहाँ पे ब्लड बह रहा है। This is blood capillary, this is blood capillary. क्या मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ब्लड कैपिलरी की जो एंडोथेलियम, मतलब ब्लड कैपिलरी में जो स्क्वेमस एपिथेलियम होती है उसका एक खास नाम है, क्या मैं पहले बता चुका हूँ, याद है किसी को? एंडोथेलियम।
सर लैग हो रहा है।
और किसका लैग हो रहा है?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो कितनी देर पहले से लैग हो रहा है?
सर अभी बोले वो वाला बात।
अभी से हो रहा है।
क्या बोला विवेक? तभी से हो रहा है,
अभी से हो रहा है सर।
अभी से हो रहा है ना, तो छूटा नहीं ना कुछ। हाँ चलो अब नहीं होगा लैग। तो द, uh, एंड
अभी अभी दो तीन मिनट पहले।
हाँ चलो ठीक है, the simple squamous epithelium of blood vessels is called as endothelium, ठीक है, ये भी एक प्रकार का सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम है, ओके चलो जी ठीक है। अब मुझे बताओ जल्दी से, ये न्यूमोसाइट वन न्यूमोसाइट टू, ये भी एक प्रकार का सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियम है, ठीक है जी। अब सुनना, इसके बीच में ये जो दोनों एपिथेलियम है, इसके बीच में यहाँ पे होता है येलो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू। क्या होता है ये? Yellow fibrous connective tissue, this is the yellow fibrous connective tissue. और येलो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है इलास्टिक, तभी तो Alveoli पिचकता है और, अ, फिर फूलता है। This is yellow fibrous connective, connective tissue. अब मुझे जल्दी से बताओ तो, अगर मैं रेस्पिरेटरी सरफेस काउंट करूँगा कि रेस्पिरेटरी सरफेस में, रेस्पिरेटरी सरफेस में कितने लेयर हैं, तो किसका किसका नाम लोगे, जल्दी बोलो। Squamous epithelium of lungs, then yellow fibrous connective tissue बीच का, then squamous epithelium of blood vessels, three layered. फिर से बोलो, simple squamous epithelium of lung, अ, मतलब कि Alveoli, Alveoli, then बीच में Yellow fibrous connective
Alveoli.
Lungs.
Tissue, and then squamous epithelium that is endothelium of blood vessels. इन तीनों लेयर को क्रॉस करके O2 इधर से इधर आएगी, इन तीनों लेयर को क्रॉस करके O2 इधर से इधर आएगी, और इन तीनों लेयर को क्रॉस करके CO2 इधर से इधर आएगी। This is respiratory membrane, this is exchange membrane.
और इसकी थिकनेस पे डिपेंड करता है गैसेस एक्सचेंज का रेट। गैसेस एक्सचेंज का रेट इसकी थिकनेस पर डिपेंड करता है। ये सब बात आगे भी आएगा। तो मुझे जल्दी से बता दो, क्या आपको Alveoli का स्ट्रक्चर क्लियर हो गया? ऐसा मैंने एक Alveoli बताया, ऐसा ऐसा कितना Alveoli है? 300 मिलियन Alveoli है अप्रॉक्स। और आप पता है, आप जब सिगरेट पीते हो, सुट्टा पीते हो, सुट्टा पी के क्या करते हो, ये जो टिश्यू है ना न्यूमोसाइट वन, न्यूमोसाइट टू, इसका आप क्या करते हो, डीजनरेशन करते हो। तो जल्दी से बताओ, अगर ये डीजनरेट हो गई इधर से, अगर ये डीजनरेट हो गई इधर से, तो Alveoli का सरफेस एरिया बढ़ रहा है कि घट रहा है?
घट रहा है।
घट रहा है। यानी कि सिगरेट स्मोकिंग से सरफेस एरिया घटता है, सिगरेट स्मोकिंग से सरफेस एरिया घटता है। एंड this disorder, अच्छा अगर सरफेस एरिया घटेगा तो गैस एक्सचेंज ज्यादा या कम? ज्यादा या कम?
कम।
कम कम होगा।
कम। अगर गैस एक्सचेंज कम तो बॉडी में CO2 का लेवल बढ़ेगा कि कम होगा?
बढ़ेगा।
बढ़ेगा, और बॉडी में O2 का, O2 का लेवल घटेगा। This condi-, this disorder is called as emphysema.
घटेगा।
This is called as emphysema and this is caused by, majorly this is caused by cigarette, cigarette smoking. वो जो सिगरेट का स्मोक है उसका एक इफेक्ट ये है कि Alveoli का सरफेस एरिया घटा रहा होता है। तो ये तो सारी बात हो गई किसकी, Alveoli की। फिर से रिपीट करते ना सारी बात। Alveoli is the structural and function unit of respiratory system. याद करो, मसल का structure function unit sarcomere, skeletal muscle में सार्कोमियर।
सार्कोमेयर।
किडनी का structure function unit nephron. Nervous system का Structure function unit neuron.
nephron.
Liver का structure function unit hepatic lobules.
neuron.
Respiratory system का structure and function unit alveoli. Alveoli का स्ट्रक्चर आपको क्लियर है। और अगर दोनों लंग्स मिला दें तो 300 मिलियन, अ, अ, लंग्स, अ, Alveoli है। सरफेस एरिया 70 टू 100 मीटर स्क्वायर एस्टिमेट किया जाता है। इतना होना चाहिए एक हेल्दी पर्सन में, सुट्टा मारने वाले में घट जाता है। ठीक है, तो this is the structure of alveoli. अब समझिएगा ध्यान से कि ये पूरा सेटअप कहाँ रखा हुआ है। ये जो पूरा आपको सेटअप दिख रहा है ये कहाँ रखा हुआ है? तो ये पूरा सेटअप रखा हुआ हड्डी के अंदर। हड्डी का एक पिंजरा बना हुआ है, उस पिंजरे के अंदर रखा हुआ है। एंड that पिंजरा is called as rib cage और Thoracic Chamber. तो पहले मैं आपको एक बार वो पिंजरा दिखाता हूँ। यहाँ तक सा-, यहाँ तक की सारी बात है, अ, क्लियर है, तो एक बार आपको मैं नोट्स दिखा देता हूँ पहले कि मैंने अब तक आपको क्या-क्या पढ़ा दिया। तो देखो मैंने आपको ये पढ़ा दिया है, ये देखो ये वाला डायग्राम मैंने, मैंने आपको पढ़ा दिया है। अब देख लेना घर पे, मैंने पूरा पढ़ा दिया है। ठीक है, ये डायग्राम मैंने पूरा पढ़ा दिया है, अब घर पे देख लेना। उसका थ्योरी इधर है, our lungs is solid spongy non muscular conical shape, ये सब पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, ये सारी बातें पढ़ा चुका हूँ, किसमें एयर ज्यादा जाएगा, किसको इन्फेक्शन का चांस ज्यादा है। Alveoli, सैक और बैलून के structure, structure function unit of alveoli, दोनों सरफेस, अ, दोनों लंग्स को मिला हुआ 300 मिलियन, सरफेस एरिया 70 टू 100 मीटर स्क्वायर, देखो यहाँ लिखा है ना मीटर स्क्वायर। ठीक है, दो लेयर होती है, वो प्लूरल लेयर, इसे ये Alveoli के वॉल की दो लेयर बोला है। Alveoli के वॉल की दो लेयर बताओगे कौन कौन? सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम और येलो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू उसी का लेयर है। येलो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू उसी का लेयर कंसीडर किया जाता है। Then blood vessels का अपना लेयर, ठीक है। अच्छा एक बात और बताना भूल गया, वो अभी बता देता हूँ। Alveoli में डस्ट सेल होता है, अभी बताऊंगा क्या है। देयर पोर ऑफ कून, ये भी बता चुका हूँ। तो देखो ये जो Alveoli है, यही डायग्राम अभी मैंने आपको समझाया था। ये जो Alveoli है, इस Alveoli में जगह जगह पर कुछ स्पेसिफिक फेगोसिटिक सेल होते हैं। जैसे ये देखो, ये देखो, and this phagocytic cell helps in engulfing of pathogen. मान लो बाय चांस कोई पैथोजन Alveoli तक पहुंच गया, वैसे तो उधर बहुत प्रयास किया गया रोकने का, मान लो पहुंच गया तो Alveoli से ब्लड में नहीं जाना चाहिए, ब्लड में चला गया था तो डिजीज काउज करा देगा वो। तो यहाँ पे कुछ ऐसे सेल होते हैं जो उस पैथोजन को खा जाते हैं। कैसे खाते हैं ये सब बात मैं कल ही स्टार्ट करने वाला इम्यून सिस्टम, तो इसमें आ जाएगा, ठीक है। And that cell is called as phagocytic cell. और हमारे बॉडी में कुछ फेगोसिटिक सेल क्या होता है, क्या होता है, घुमक्कर होते हैं, जो बॉडी में घूमते रहते हैं ब्लड में, that is called as moving macrophages. और कुछ ऐसे मैक्रोफेजेस होते हैं जो फिक्स्ड होते हैं लोकेशन पर, जैसे याद करो लीवर में कफर सेल, याद आया, लीवर में कफर सेल। यहाँ लंग्स में होता है, Alveoli में होता है डस्ट सेल, क्या नाम है उसका, डस्ट सेल। अच्छा कोई बताएगा मैक्रोफेजेस ऑफ ब्रेन, कोई बताएगा macrophages of brain, microglial cell, Mesoglial, microglial, microglial cell, हाँ न्यूरोग्लियल सेल या माइक्रोग्लियल, न्यूरोग्लियल सेल भी बोल सकते हैं, ठीक है।
Neuroglial cells. नहीं न्यूरो Neuroglial.
ग्लियल सेल बोलो डायरेक्ट, क्या और क्या, ग्लियल सेल। ऐसे ही हर जगह ऐसे थाइमस में होता है। आपको अलग अलग ऑर्गन जब आता जाएगा तो आपको बता जाऊंगा, और इम्यून सिस्टम में एक जगह पूरा चार्ट बता दूंगा। हमारे बॉडी में कई सारे फिक्स्ड मैक्रोफेजेस हैं और फिर कई सारे मूविंग मैक्रोफेजेस हैं, उन सबका काम है जहां बैक्टीरिया मिलेगा, जहां पैथोजन मिलेगा, पकड़ के खा लेना है। तो लीवर का macrophages cell called sorry Alveoli का macrophages called dust cell. और यही स्ट्रक्चर मैंने अभी आपको बताया था। ये येलो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू है, this is the outer layer of alveoli and this is the simple squamous, this is the inner layer of alveoli. Two layered wall है Alveoli की। ये सारा बात मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो अब बढ़ते हैं आगे और अब चलते हैं Thoracic Chamber की तरफ। मैं Thoracic Chamber को एक डायग्राम से बताना चाह रहा हूँ, थ्री डी डायग्राम है, उससे एक्सप्लेन करूंगा। ये डायग्राम दिख रहा है सभी को? हाँ जी, ये दिख रहा है?
Yes sir.
जूम करने की आवश्यकता है क्या?
Yes.
Yes sir. Yes sir.
No.
अब ठीक है, अब तो दिख रहा होगा पूरा।
Yes.
Yes sir.
चलो अब आप फील करो, देखो ये आपके बॉडी का वेंट्रल पोजीशन है, ठीक है। अब फील करो कि इसके पीछे कहीं ना कहीं डोर्सल होगा, पीछे फील करो डोर्सल होगा, फील करो। ये बॉडी का आगे वाला पोर्शन है, पीछे ये मेरा बॉडी का आगे पोर्शन, इसके पीछे डोर्सल होगा। तो जस्ट आगे में यहाँ पे छाती के पास जो है, चेस्ट के पास, ये ऐसा एक बोन होता है, ये स्केलेटल सिस्टम में भी आ जाएगा, ऐसा एक बोन होता है।
This bone is called as sternum. इस बोन को क्या बोलते हैं? Sternum. This bone is called as sternum. Sternum में तीन पार्ट होता है, मैनुब्रियम, बॉडी और जिफाइड प्रोसेस। ये है मैनुब्रियम, ये है पूरा बॉडी और ये जिफाइड प्रोसेस। ये सब स्केलेटल सिस्टम में बता दूँगा। ये एक सिंगल बोन है, that is called as sternum. क्या बोला इसको? स्टर्नम, ठीक है। इसके पीछे फील करो, इसके जस्ट पीछे फील करो, ये कहाँ है? चेस्ट में। इसके ऊपर नेक है, तो नेक इसके पीछे, नेक से लेकर नीचे पीठ के थोड़ा सा ऊपर तक बारह को वर्टिब्री है। देखो यहाँ पे टी वन दिख रहा है, टी वन, इसके पीछे फील करो, T two, T three, T four, T five. Hello, यहीं पे, यहीं पे trachea divide into two part, इसी लेवल पे T five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. दिख गया? ये पूरा का पूरा क्या है? थोरेसिक वर्टिब्री है। तो पीछे से थोरेसिक वर्टिब्री एक लाइनिंग तैयार किया, आगे से स्टर्नम एक लाइनिंग तैयार किया, ठीक है। तो जल्दी बताओ, आगे वाले बर्ड को क्या बोलते हैं? वेंट्रल। पीछे वाले को क्या बोलते हैं? डोर्सल। तो मुझे बता, पिंजरा का आगे और पीछे का दीवार कौन बना दिया? आगे का कौन बनाया? स्टर्नम। पीछे का कौन बनाया? Thoracic vertebrae.
sternum,
अब सुनना, क्या आगे का पूरा दीवार, क्या पिंजरा का आगे का पूरा दीवार स्टर्नम बना दिया?
vertebrae,
नहीं। क्या पीछे का पूरा दीवार थोरेसिक वर्टिब्री बना दिया? नहीं। तो सुनना, ये एक रिब्स है, ये दूसरा रिब्स है, ये सब हड्डी है, हड्डी वाले चैप्टर में पढ़ाएँगे रिब्स। अब पता है रिब्स कैसे होता है? देखो, यहाँ से रिब्स चला, ऐसे चल के पीछे थोरेसिक वर्टिब्री को टच किया, यहाँ से रिब्स चला, ऐसे चल के पीछे थोरेसिक वर्टिब्री को टच किया। तो मुझे जल्दी से बताओ, रिब्स किन किन सरफेस को फेस कर रहा है? I think ventral, lateral और डोर्सल तीनों। हेलो, यानी कि ये तीनों दीवार का हिस्सा, आगे के दीवार का भी हिस्सा है, पीछे के दीवार का भी हिस्सा है, और साइड का दीवार तो ये खुद ही बना रहा है। तो जल्दी से मुझे बताओ कि जो एक पूरा पिंजरा बनके तैयार होने वाला है, पिंजरा का आगे का दीवार बनाने में कौन कौन भाग लिया? जल्दी बताओ।
स्टर्नम और रिब्स,
और
स्टर्नम और rib cage.
तो इतना देर से क्या बोलना है, इतना देर से क्या बोलना है भाई साहब?
Ribs.
स्टर्नम और रिब्स। पीछे का दीवार बनाने में कौन भाग लिया? Dorsal,
No,
thoracic vertebrae and ribs. Side का दीवार बनाने में कौन भाग लिया?
rib cage.
ribs,
अकेला रिब्स, अकेला रिब्स। तो मुझे बताओ, एक पिंजरा बनकर तैयार हो गया, लेकिन पिंजरा का अभी छत और फ्लोर तैयार नहीं हुआ है, ठीक है। तो सुनो, छत में जो यहाँ पे छत है, ये पूरा का पूरा दो हड्डी होता है, ये एक क्लेविकल हड्डी और ये दूसरा क्लेविकल हड्डी। ये क्लेविकल हड्डी क्या कर रहा है? छत बना रहा है। तो जल्दी बताओ कि Rib Cage का छत कौन बना रहा है? क्लेविकल। तो जल्दी बताइए कौन सा साइड पे, एंटीरियर या पोस्टीरियर?
Clavicle.
अरे भैया कौन सा साइड पे ये पूछ रहा हूँ?
Anterior,
Anterior.
Anterior, ऊपर से पूरा एंटीरियर।
anterior,
अब आ जाओ नीचे, नीचे कौन है? आपको पता है जहाँ पे लंग्स होगा, इसी के अंदर लंग्स है, जहाँ पे लंग्स होगा वहाँ पे डायफ्राम होगा, और डायफ्राम के ऊपर ही Thoracic Chamber है, उसके नीचे तो फिर एब्डोमिनल कैविटी आ जाएगा, तो डायफ्राम। तो मुझे जल्दी से बता दो कि अगर मैं बोलूं कि एक पिंजरा बनके तैयार हुआ, तो पिंजरा में एंटीरियर पर कौन है, पोस्टीरियर पर कौन है, वेंट्रल पे कौन है, अरे यार, ये इसको भी कॉल अभी ही करना दिखता है क्या? हम्म जल्दी से बता दो एंटीरियर पे कौन है पोस्टीरियर पे कौन है वेंट्रल पे कौन है डॉर्सल पे कौन है और लेटरल पे कौन है? अगर आप ये समझ गए तो आप Rib Cage समझ गए। जल्दी बोलो एंटीरियर पे कौन है? जल्दी।
स्टर्नम और Rib Cage और क्लेविकल।
एंटीरियर पूछ रहा हूँ भाई साहब एंटीरियर ऊपर हाँ
Clavicle
Clavicle.
Clavicle bone
Clavicle.
Posterior
Thoracic vertebra.
Diaphragm कुछ भी मत बोल दिया करो।
Thoracic vertebrae.
अरे भाई साहब, दूसरे का सुन के मत बोलो यार, अपना बोलो। दूसरा चोरी करेगा तो तुम भी चोरी करोगे। जो बोला एक सब उसी को सब रिपीट कर देंगे। क्या सीखोगे जीवन में तुम लोग? वेंट्रल में क्या है?
Thoracic vertebrae
चुप रहे, तुम लोग से नहीं होगा।
और rib cage.
Sternum.
तुम लोगों से नहीं होगा, तुम लोगों से नहीं होगा, चुप रहो। मैं लिख देता हूँ, मुझे रिवीजन करना है, मुझे पढ़ना है यहाँ पे, मुझे रिवीजन करना है। स्टर्नम प्लस रिब्स, मुझे रिवीजन करना है। तुम लोगों के बस का नहीं है ये सब जोलॉजी वोलॉजी, ठीक है। डॉर्सल पे होता है थोरेसिक वर्टिब्री प्लस रिब्स, तुम लोगों का बस का ही नहीं है सब, ठीक है। और लेटरल पे होता है केवल रिब्स। मेरे, मुझे याद हो गया, मुझे मेरा रिवीजन हो गया, तुम्हें आए कि नहीं है, मेरा रिवीजन हो गया, क्योंकि तुम्हें, तुम्हारा तो ध्यान ही नहीं है ना यहाँ पे, तुम्हारा ध्यान है तब तो। अभी कौन बताया था यहाँ पे, अभी कौन बताया था कि आगे से ये कौन है, आगे वाला वेंट्रल होता है, आगे से कौन है स्टर्नम, और कौन है रिब्स, पीछे से कौन है थोरेसिक वर्टिब्री, और कौन है रिब्स। तो आगे वाला वेंट्रल, पीछे वाला डॉर्सल, ये नहीं बताया था अभी। ऊपर से कौन है एंटीरियर क्लेविकल, पीछे से नीचे से कौन है डायफ्राम, एंटीरियर पोस्टीरियर बता दिया, और साइड से कौन है रिब्स। नहीं समझ आया? नहीं आएगा, नहीं आएगा, बढ़ो आगे। तो ये पूरा का पूरा क्या है, एक पिंजरा है, और इसी पिंजरा को क्या बोलते हैं, Rib Cage बोलते हैं। इसी पिंजरा को क्या बोलते हैं, Thoracic Chamber कहते हैं। अब आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा, क्या डाउट आ रहा होगा कि इसके अंदर रखा हुआ है लंग्स, इधर, इधर की तरफ क्या रखा हुआ है, इधर की तरफ रखा हुआ है राइट लंग्स, और इधर की तरफ क्या रखा हुआ है लेफ्ट लंग्स, ठीक है जी। और बीच में रखा हुआ है हार्ट, ऐसे। इसी के अंदर Thoracic Chamber के अंदर ही, मतलब कि इस Rib Cage के अंदर ही लंग्स और हार्ट रखा हुआ है। तो आपके मन में डाउट आ रहा होगा लंग्स और हार्ट दोनों ही डेलिशियस ऑर्गन है, दोनों ही विसरल ऑर्गन है, क्या उसको इस हड्डी से इंजरी नहीं आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। तो किसके लिए क्या इंतजाम किए गए हैं आप सुनना ध्यान से, इसके लिए क्या इंतजाम किए गए हैं, इस हड्डी और उस लंग्स सरफेस के बीच में, इस हड्डी और उस लंग सरफेस के बीच में एक पूरी की पूरी फ्लूइड की लेयर बिछाई गई है।
And that fluid is called as thoracic fluid. Called as, जैसे मान लो ये हड्डी है, ये मान लो हड्डी है, और ये मान लो कि लंग्स का सरफेस है, ये मान लो लंग्स का सरफेस है, तो ऐसा नहीं है कि ये लंग्स इसके साथ डायरेक्टली अटैच हड्डी के साथ, तब तो इंजरी आ ही सकता है। नहीं, इन दोनों के बीच में गैप है, और इस गैप में क्या भरा हुआ है बताओ? इस गैप में फ्लूइड भरा हुआ है चारों ओर से, पूरे चारों ओर से Rib Cage में, and that fluid is called as thoracic fluid.
Thoracic fluid.
अब मुझे बताओ, क्या कभी भी लंग्स को उस हड्डी से नुकसान हो सकता है? कभी नहीं। फिर मन में आ रहा होगा कि, अ, फिर मन में आ रहा होगा कि यह हड्डी है ही क्यों? जब फ्लूइड उसके चारों ओर दे दिए तो ये हड्डी क्यों है? कोई बता सकता है ये हड्डी क्या क्या कर रहा है लंग्स को, अ, के, के लिए क्या फायदेमंद है ये हड्डी क्यों रखा गया वहां पे? This
Sir उस
Lung
this is for the protection. Srishti पहली बात तुम मत बोलना, तुम्हारा ज्यादा नेटवर्क एरर है, तुम्हारा लैग करके आता है और मुझे काफी देर लग रहा है सिलेबस आगे करने में, ठीक है, तुम मत बोला करो, जिस दिन नेटवर्क सही रहता है मैं मना नहीं करता हूँ, ठीक है। हाँ, तो this whole chamber is called rib cage. और ये क्यों है? क्योंकि इसके अंदर लंग्स, ठीक है, माने कि लंग्स और Rib Cage के बीच में थोरेसिक फ्लूइड है, बट कल को बाहर से कोई मैकेनिकल इंजरी लगे तो उसको पहले हड्डी बर्दाश्त करेगा, हड्डी टूट जाएगा उसका ट्रीटमेंट है हमारे पास, लेकिन अगर लंग्स फट जाएगा उसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, डायरेक्ट डेथ होगा। तो कल को कहते हैं कि पसली टूट गया, मतलब रिस्ट टूट गया, आगे का स्टर्नम टूट गया, कोई बात नहीं है, करा लेंगे ट्रीटमेंट, करा लेंगे बैंडेज, जो भी है उसका ट्रीटमेंट करा लेंगे, नहीं होगा तो आर्टिफिशियल लगा लेंगे हड्डी, लेकिन लंग्स कहाँ से आर्टिफिशियल लाओगे, अभी तक तो संभव नहीं है। इसीलिए बाहर से कोई मैकेनिकल इंजरी लग जाए उससे बचाने के लिए पहले वो सारा इंजरी कौन बियर कर ले, ये हड्डी बियर कर ले, और उसके बाद वो फ्लूइड, तो फ्लूइड में और जो भी इंजरी गया वो फ्लूइड उस इंजरी को सक कर लिया, यानी कि वो इंजरी लंग्स तक नहीं पहुंच पाया और लंग्स बच गया। क्या यही सेम काम नर्वस सिस्टम में याद करो, क्या यही सेम काम हमारा क्रेनियम भी करता है? तो याद करो, क्रेनियम और ब्रेन के बीच में भी फ्लूइड है, किसी को याद आ रहा है?
यस सर।
क्रेनियम और नहीं, क्रेनियम और ब्रेन के बीच में मेनिंजेज है, और वो मेनिंजेज उसको बचा रहा है इंजरी से, और ब्रेन के अंदर पूरा का पूरा फ्लूइड है, सीएसएफ। चलो आप समझ चुके होंगे Rib Cage का क्या काम है, और Rib Cage में आगे पीछे साइड और ऊपर और नीचे से क्या है, ये एग्जाम का क्वेश्चन है, समझ में आया अच्छी बात है, नहीं है रिकॉर्डेड देखना, तेरे बस का नहीं है सब, रिकॉर्डेड देखना, ठीक है। तो ये सारी बात आपको नोट्स में कहाँ लिखी मिलेगी, यहाँ मिलेगी, ये देख लो, यही मैं अभी बता रहा था। Lining of thoracic cavity forms thoracic chamber, ठीक है। Lungs floats in thoracic chamber, lungs उसमें फ्लोट कर रहा होता है एक तरीके से, क्यों? क्योंकि उसके चारों ओर से एक बहुत ही पतली लेयर होती है सिलोम की, that is called as coelomic fluid, जो कि थोरेसिक, Thoracic Chamber और लंग सरफेस के बीच में होता है। ये Rib Cage कैसे बनता है, तो ये सारी बात मैं आपको बता चुका हूँ, anterior posterior dorsal ventral lateral, और ये डायग्राम है, ऐसे ही है। ये देखो, ये है फ्लूइड, ये है, ये है फ्लूइड, थिन सिलोमिक लेयर, ये भी सिलोमिक लेयर है, ठीक है, थिन सिलोमिक लेयर।
क्योंकि ये थोरे, ये है thoracic lining, this is called as thoracic lining, thoracic lining और ये लंग सरफेस, उसके बीच में fluid, this is called as, uh, thoracic fluid और coelomic fluid, thin coelomic fluid. ये लंग सरफेस है, ठीक है। ये नीचे डायफ्राम है, ये पूरा का पूरा केज है, उसमें वो लंग्स फ्लोट कर रहा है और उसी के बीच में यहाँ पे हार्ट रखा हुआ है, उसी के बीच में यहाँ पे हार्ट रखा हुआ है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, इस पूरे सेटअप को, ये लंग्स है, आप ये Thoracic Chamber देख लो, इस पूरे सेटअप को देख के आपको कभी ऐसा लगता है कि हमारा, हमारा लंग्स तो नॉन मस्कुलर है, क्या आपको ऐसा लगता है कि हम डायरेक्टली कभी भी लंग्स को कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करा सकते हैं? ऐसा, ऐसा लगता है आपको?
नो सर।
नहीं। अरे भाई साहब, जब लंग्स में मसल ही नहीं है तो आप डायरेक्टली लंग्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कैसे करा सकते हैं? संभव ही नहीं है। जब हमारा लंग्स नॉन मस्कुलर है तो फिर हमारा लंग्स कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स तो करता है ना, कंप्रेस और एक्सपांड तो करता है ना हमारा लंग्स। कैसे करता है? वो तो करता ही है। कैसे करता है? इनडायरेक्ट।
डायफ्राम।
हाँ सही पकड़ो, केवल डायफ्राम नहीं और है, केवल डायफ्राम नहीं। देखो होता क्या है कि कुछ मसल्स डायफ्राम में है, that is called radial muscle, उसके बारे में बताऊँगा आसाम वाले लेक्चर में डिटेल में, ठीक है, रेडियल मसल। और कुछ मसल्स इस थोरेसिक लाइनिंग के साथ अटैच्ड है, थोरेसिक लाइनिंग नहीं, एक्चुअली वो रिब्स के साथ अटैच है, that is called intercostal muscle. उन दोनों मसल को हम कॉन्ट्रैक्ट कराते हैं और उससे क्या होता है, ये Thoracic Chamber का वॉल्यूम बढ़ता है जब उसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो जब Thoracic Chamber का वॉल्यूम घटता है तो मुझे बताओ लंग्स के ऊपर जो प्रेशर पड़ा होगा उस फ्लूइड का जो लंग्स के चारों ओर है, तो वो प्रेशर घटा होगा कि बढ़ा होगा जब ये पूरा का पूरा थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ेगा तो?
बढ़ेगा प्रेशर।
बढ़ेगा बढ़ेगा।
एक मिनट रुक जाओ अभिषेक, अभी मेरा सवाल क्या था
सर जब आप प्रेशर मतलब जब इसमें लगाएँगे।
बेटा? सोया मत कर, रात को सोया कर। जिस खास व्यक्ति को समय देते हो ना रात को, वो तुम्हें आम भी नहीं छोड़ेंगे। सोया कर रात को, दिन को पढ़ा कर, समझ रहे हो? और इसीलिए तू कैमरा बंद करता है क्लास में, क्योंकि तेरे को क्लास में सोना होता है। रात को किसी खास व्यक्ति को समय देता है, बंद कर दे। खुद में खास बन, ये सारे लोग तेरे आगे पीछे घूमेंगे, समझ रहे हो? नहीं तो वो तुम्हें आम भी नहीं छोड़ेंगे। खास तो वो भी नहीं रहेंगे, तुम भी नहीं रहोगे, और वो तुम्हें आम आदमी भी नहीं बनने देंगे। पढ़ाकर यही बात विवेक को भी समझाता हूँ, समझ रहे हो? मैं तुम्हें देख लिया तुम सो रहे थे तभी पकड़ा हूँ मैं तुम्हें।
चलिए, तो मैं ये बोल रहा था कि भाई साहब <clears throat> अगर आपने इस पूरी की पूरी जो थोरेसिक लाइनिंग के चारों मसल्स है और डायफ्राम में मसल उसमें कॉन्ट्रैक्शन करा है तो थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ा, थोरेसिक वॉल्यूम बढ़ा तो लंग्स के ऊपर जो प्रेशर पड़ रहा था वो घट गया। तो बताओ लंग्स एक्सपांड नहीं कर जाएगा, उसके अंदर एक्सपांशन हो जाएगा। ये सब कैसे होगा कल बताऊंगा मैं। लंग्स एक्सपांड कर जाएगा, लंग्स एक्सपांड कर गया। अब अगर उसको लंग्स को कंप्रेस करना है तो मुझे जल्दी से बताओ क्या करूं। उसके चारों ओर के जो चारों, चारों मसल्स हैं, किसमें, डायफ्राम में और थोरेसिक लाइनिंग के चारों ओर जो मसल्स हैं, उसका क्या करो, रिलैक्स करो। उसको रिलैक्स करोगे तो थोरेसिक वॉल्यूम घट जाएगा, थोरेसिक वॉल्यूम घटेगा, लंग्स पर जो प्रेशर पड़ रहा था वो बढ़ जाएगा, लंग्स कंप्रेस कर जाएगा। ये पूरा का पूरा मैकेनिज्म है जो हम आपको कल समझाने वाले हैं, और उन दोनों मसल्स के बारे में भी समझाने वाले हैं डिटेल में। पहले उन दोनों मसल्स के बारे में ही समझाएंगे, तब बढ़ेंगे आगे हम मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग पे। अब हम आने वाले हैं मैकेनिज्म वाले पार्ट पर। यहां तक अगर कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। अभिषेक कैमरा ऑन कर, अभिषेक कैमरा ऑन कर, और दस थप दस थप्पड़ मार खुद से खुद को।
सर कैमरा ऑन ही है सर। Sir camera sir camera on है सर।
मैंने क्या बोला, दस थप्पड़ मार खुद से खुद को, जल्दी, लेट मत करना, फटाक से, लेट मत करना, जोर से। हाँ आवाज नहीं आ रहा, आवाज आना चाहिए, फिर से, फिर से, नींद टूट जाना चाहिए, इतना जोर का थप्पड़ होना चाहिए, नींद टूट जाना चाहिए अभिषेक। और आज आपको एनसीईआरटी में, आज आपको एनसीईआरटी में page number, page number 269, page number 269 से पेज नंबर 270 यहां पे पढ़ना शुरू करना, हेडिंग नंबर 17.1.1 से, और यहां पर सेकेंड पैराग्राफ तक पढ़ लेना, यहां तक पढ़ लेना। फिर मिलते हैं इवनिंग वाली क्लास में, मसल खत्म करेंगे और रेस्पिरेटरी सिस्टम को आगे बढ़ाएंगे, ठीक है।